एलो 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 एवरिवन मैं वोईस इस कमिंग और नॉट प्लीज लेट में नो एक बार फटा फट हेलो गाईज एक बार पता आदो सब लोग रिफ्रेश्च कर लो एक बार आई सब लो एक बार सब लोग रिफ्रेश्च कर लो ठीक है एक बार सब लोग रिफ्रेश्च कर लो मेरी आवाज आ रही है आप सबको प्लीज लेट में नो माई वोईस इस कमिंग और नॉट कि या साज है मन भाईया का बड़े है ओके सो चलो आता हूं एक मिनट रुक जाओ चरहां मैंने पानी भी नहीं पिया रहे हैं जस्ट एक मिनट प्लीज एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुक जाओ सब लो कहां चली गई मेरी बॉटली स्टार्ट करता हूं मैंगा इस थोड़ा से रुक जाओ क्यूंकि सारी चीज़े मेरे अके लिए सेट अप करनी पड़ रही है न तो इसलिए टाइम लग रहा है कहां चली गई यार तुम हमसे जुदा हो गए बॉटली इस बॉटली इस बॉटली हमसे जुदा हो गई आप चली है और रही है हम जी एक मिन टा वक है आओ तुम उट्धं गाइश अछुग म आवाज आ रही आवाज आ रही सॉरी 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 चलो ठीक मैं जस्ट चेक कर रहा था रोके ओके चलो सब लोग को शेर कर दो इस पासिबल और चलो शुरू करते हैं अब अब चलो स्टार्ट करते हैं कहां चली की पैन चलिए सो वेलकम एबरीबड़ी माय नेम इस प्रशांत और यूर वाचिंग न्यू इंडिया नेरा गर्मी के मारे जा रही है जान और यह चालू हो गई अब नहीं होगा जान चालू हो जाए ओके एक मिनट एक मिनट ओके सो नाओ लेट्स बिगिन हेलो एवरीवान माय नम इस प्रशांत और वेलकम टू निव इंडिया नेरा चलिए अब शुरुआत करते हैं अभी हमने फिजिक्स के चैप्टर नंबर छय तक के सारे लास्ट मिनट कोश्टन कर लिए हैं दो सेशन के अंदर एक सेशन में त तीन चैप्टर और अब हम देखने जा रहे हैं कि बायलोजी के स्टार्टिंग के तीन चैप्टर के मोस्ट इंपोर्टन लम्क्यूज ओके तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं ओके लाट्स बिगिन तो गाइस सबसे पहला चैप्टर है री प्रोड़क्शन इन लोवर एं एं राइयर प्लांट गाइस वो कहते हैं ना कि हर सब्जेक्ट का अपना अपना एक यूनिकनेस होता है तो जब बच्चा बड़ी बात आती है बायलोजी की जब बात आती है किसकी बायलोजी की तो जरा यहां पर अच्छे फिद्यान दो सारे के सारे लोग जब जब बात यहां यहां अभी कोई बच्चा कह रहा है टेंथ का इंपोर्टेंट दो तो यहां टेंथ का भी इंपोर्टेंट दिया जाएगा का है टेंशन ले रहे हो गब्राओ मत अपने मंजिलों में चलते रहो एक दिन आगे बढ़ोगी पक्का और ऐसे ही हमेशा मुस्कुराते रह ऐसे ठिक चलिए सकाइज बायोलोजी की बात करते हैं बायोलाजी दिशीश में कुछ छीज़े इंपोर्टेंट होती हैं जैसे की important keywords important keywords एक मिनट परिशान गर दिया इसमें एक तो छोटू सा inverter है और इसमें भी मेरी जान ले रहा है बंद दो जा अब शांत रहना चलो सबसे पहले important keywords दूसरा diagrams और तीसरा जो diagram based question होते हैं diagram based question होते हैं जो diagram based question होते हैं वो तो यह चीजे बहुत ज्यादा biology के अंदर important है यार मतब अगर तुम लोग ना कभी भी कभी अगर तुम लोग biology पढ़ते हो तो without diagram possibility ही नहीं है कि तुम अच्छा खासा कर पाओगे biology के अंदर इस बात को आप लोग हमेशा ध्यान देना तो अगर biology में अच्छे मांक्ष चाहिए तो यह बात पक्की fix कर लो कि तुम लोगों को 110 परसेंट तुम लोगों को 110 परसेंट डाइग्राम पे ज्यादा फोकस करना पड़ेगा कि चलो मैं अब आपको एक बात बताना चाहूंगा कि कि biology के exercise की बात करते हैं biology की जो exercise होती है 100 में से 30 marks तो अपने practical है 70 marks जो होते हैं वो है written तो यह 70 में से न तुम आराम से 50 प्लस सिर्फ exercise के दम पे निकाल सकते हो 50 प्लस 50 प्लस मांक सिर्फ exercise के दम पे निकाल सकते हो अगर जिस बच्चे ने total पूरा exercise भी कर लिया ना 70 में से 50 प्लस आराम से निकाल लेगा क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ क्योंकि जब मैंने exercise के एक एक question की reading की तो मुझे समझ में आया कि यार जितने question बन सकते हैं वो सब exercise में दिया हुआ है already अब question घुमा के पूछ सकता है जैसे कि माल लो exercise का कोई भी एक question है और उस question का जो answer है न वो answer वही रहेगा बस question और अलग कुछ कर देगा कुछ अलग question कर देगा कुछ उसमें extra question भी add कर देगा the sub questions ने कैसे जैसे कि एक question पूछल describe this and also define this draw this neat and level diagram and also describe it है न एक ही question में दो दो important है चली अब start करते हैं important बताता हूं कौन-कौन से हैं देखो यार जब बात आती है biology की तो uncertainty बहुत बढ़ जाती है क्योंकि physics और chemistry में theories होती है biology में भी theories हैं बट उसमें factual चीजे बहुत होती है factual चीजे हमें सीधे याद करना पड़ता है समझना तो पढ़ता ही हैー बट कुछ चीजों को हमें सीधे accept करना पड़ता है क्योंकि हम देखे होते नहीं कभी अब लाइफ में हमने रियल में लीवर देखा है क्या वो तो डॉक्टर देखा रहेगा तो कुछ चीजों को हमें सीधे accept करने पड़ती कि हां ऐसा ही body के अंदर होता होगा तो उसे learning कहते हैं उसे learn करना पड़ता है और इसलिए biology थोड़ी सी hard बन जाती है जो बन्दा इस चीज में तेज होता है लर्न करने में वो बन्दा बहुत आगे निकल जाता है जो नहीं होता तो वो बिचारा पीछे रहता है सब का दिवाक अपना अपना होता है तो चलो फिर शुरुवात करते हैं biology की important से तो भाई सबसे पहले में chapter number 1 की सारी important diagram बताऊंगा और diagram के बाद सबसे important exercise के question बताऊंगा और उसके बाद जो कुछ बचेंगे वो बताऊंगा ठीक है? तो भाई मैं पहले ही बतादू कि इसमें physics और chemistry जैसा नहीं हो सकता कि सिर्फ 5 question बताऊं वहीं आएंगे ऐसा possible नहीं आपको मैं जूठा दिलाशा नहीं दे सकता ठीक है? चलो आजाओ अभी दर पे तो पहले तो सब reduce है पहले हमें important diagram देखने जा रहे हैं सिर्फ we are now focusing on the diagram तो सबसे पहले हम पूरा diagram देखेंगे important ठीक है? पहले chapter का चलो start करते हैं अगर आपको कुछ भी चीज इस chapter से related समझनी है तो आपको यह diagram आनी चाहिए हाला कि यह board exam में diagram नहीं आएगी सुनो मैं सब बताँगा ना कौन से exam में आएगी और कौन सा तुम्हें समझने के लिए जरूरत है तो यह diagram बोर्ड में नहीं आएगी लेकिन इस diagram को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि तभी आँगे के concept समझेंगे आगे बढ़ते हैं board exam में या तो यह diagram आ सकती है for three marks draw करने के लिए इन्हें हम labeling कहते हैं यह label अच्छे से करना पड़ेगा important diagram में पहले diagram important है first diagram is important one दूसरा अब चलों आगे बताता हूँ दोनों में फर्क बच्चे बहुत confused होते हैं enter का ts बोलेगा तो यह draw करके आनेगा और अगर deist answer बोलेगा तो यह करके आनेगा दोनों भी मेंसे कोई एक ही आएगा three marks के लिए मैं जब 2017 में paper दिया तो मेरे पहले वाले आता है exam में जो कि दोनों आपके लिए important है ठीक है चलिए अब ध्यान देते हैं चलों आगे निकलते हैं यह दोनों डाइग्राम आर्थी most important one कोई एक पका आता है आगे बढ़ते हैं एक है हमारा double fertilization वाली यह सब नहीं आता है 2018 की पीपर में आया है जाके देख लेना ठीक है द्यान देना तो यह वाला एनट्रोपस ओवियूल का डाइग्राम प्लीज कर लेना ठीक है चलों आगे निकलते हैं यह वाला जो डाइग्राम है इसे डाइग्राम नहीं कहते यह प्रोसेस है Megasporogenesis का ठीक है तो इसे अच्छे से कर लेना Megasporogenesis मतला female gametophyte का formation तो यह जो डाइग्राम है इसे डेफिनेटली आप लोग अच्छे से दिल से करना ऐसा particular डाइग्राम नहीं पूछेगा इसका बड़ा answer आता है बड़ा question पूछता है उसके अंदर डाइग्राम बना के देन आताया सिर्फ यह सब नहीं पूछेगा कि यह सब नहीं पूछेगा वैसे अगर पूछल लियां तो क्या ही है अगर व donor पूचल लिया YOUR खार honey b वो नहीं पूछता है इस सें हम नहीं पूछेगा हाँ ये देखो exam में पूछता है draw, porogammy, challenge hubamy, misogammy तो ये तीनों diagram याद करके जाना आपको ये फाइदा जानते हो कहां कहां देगा आपको ये फाइदा देगा आपके बड़े-बडे question के answer लिखने में भी फार्दा देगा और आपको पता ही होगा कि जब आप biology के diagram बना देते हो तो ultimately आपको marks बहुत अच्छे मिल जाते हैं ठीक है तो ध्यान देना तो जो ये question है ध्यान तो अच्छे से ये diagram यहाँ से आता है ठीक है हमारे 2017 में भी आया था तो ये diagram ये diagram पर्टिकुलर भी पूछ सकता है कि draw the neat and level diagram and explain double fertilization process ये diagram अकेले कभी नहीं आती ये diagram आती ही आती है बट अकेले नहीं आती ऐसे बोलेगा draw a neat and level diagram of the double fertilization and also describe in detail for five marks तो double fertilization का question और ये diagram 110% exam में आता है ठीक है ध्यान रखना अच्छे से चलो तो इंपोर्टेंट है diagram सिर्फ बता रहा हूं सिर्फ पहले diagram बता रहा हूं questions बाद में ये सब कुछ नहीं आएगा इसे दिया रहते हैं डड़ाने के लिए ये क्या है बंदूक मार रहा है के फोटे सेवन बना दिया है देख रहे हो ये कुछ नहीं आएगा ठीक है ये सब क्या है बंब यूक्रेण बेज़ दो इसको इसको यूक्रेण बेज़ दो बैचारी के पास बंब नहीं है इसको यूक्रेन भेज़ दो यूक्रेन बॉम दिख रहा है मेरे को अटॉमिक बॉम लग रहा है मेरे को यह कुछ लोगों कबाब की अट्डी दिखती रहेगी है वैसे आम प्योर वेजिटेरियन सो मैंने जानता क्या होती है अट्डी विड्डी बटीक है देख लो बॉम दिख रहा है यह बॉम ठीक है चलो आगे निकलते हैं हाँ देखो यह आप यह मोनो कॉट्स आने के चांसे सिर्फ 50% है करना रहेगा कर लो नहीं करना मत करो 50% चांसे से चलो आगे बढ़ते हैं यह भ अब एक्सरसाइज में आजाओ डाइग्राम जाला आता चला एक्सरसाइज के तरफ बढ़ते हैं तो आप एमसी क्यू तो करोगे एमसी क्यू तो मैं यह नहीं यानता कौन सा आएगा हो तो कोई नहीं यानता है तेरी हाँ, very short type questions या तो exercise से कर लो या तो very short type questions आप लोकोुश्चन बैंक से भी कर सकते हो तो आप सबको में बता दूं कि very short question type जो है ब्लीज आपसे request है कि यह इसके important मत मागो यार एक marks का question है और उसको भी important हमें कुछ भी ठीक है तो एक मक्स के question या objective में आती है और इन्हें आपको करके जाना है पूरा no compromise वरना pass भी नहीं होगे तुम फिर तो अब यहां पर आ जाओ चलो ध्यान दो अब इस में से ना इस में से सबसे पहला ही question important है सबसे first question number three में से important है दूसरा जब था ओशन important है तो यह दोनों कर लेना ठीक है यह दोनों question अच्छे से करके जाना यह दोनों questions is most important one इसी अच्छे से करके जाना चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं question number three में से आगे बढ़ते हैं question number four में आजाओ question number four में सबसे very very important देखो मैंने अभी अभी आपको कहा था double fertilization यह question premium question है यह हर teacher आपको बोलेगा करके जानेगे इसको छोड़के गया मतलब क्या किया जिन्दिगी में यार ठीक है explain the development of dicot plant for three months वैसे मैं आपको एक बात बलू question number four तीन question है तीनों important है क्योंकि जो यह है यह नहीं यह भी तुक मैचुरेशन आफ माइक्रो स्पूर दिया है तो I'm really sorry आपको करना ही पड़ेगा यह ठीक है तो mail वाला भी है तो यह तीनों question important यार तीनों important ही दे दिया ठीक है तीन के तीनों important दे दिया यार तीन के तीनों questions important दे दिया आप कुछ नहीं कर सकते तीनों कर लो question number four में से तीनों question important दे दिया है करना ही पड़ेगा मतलब इतने ज्यादा इंपोर्टेंट है कि इन में से कोई भी एक पक्का आएगा एक पक्का आएगा यह गरंटी है ठीक है इन में से एक क्वेश्चन पक्का आएगा ध्यान देना चलो अब आंके बढ़ती है बाकी तो फिलिंद ब्लैंक आज गया तो अच्छी बात है तुम से बनेंगे जो कुश्चन उदर नहीं दिया हुआ है अब यहां से जो कुश्चन बनेंगे उन्हें बताता हूं ध्यान दो अच्छे से जो एक्सरसाइज में नहीं दिया हुआ है जो एक्सरसाइज में नहीं दिया हुआ है डाइग्राम हो गए हां डाइग्राम हो गए कि यहां पर दो माक्स के लिए पूछेगा जहां पर आपको टेट्रास्पोरंजीट पॉर्ण से कि सब समझा कि देना पड़ेगा ठीक करो एंसर से इतना बताना है कोई भी चार पॉइंट कोई भी चार पॉइंट यहां से उठा लेना दो मार्क्स के लिए structure of enter पहला कोशन डन आगे बढ़ते हैं और बढ़ा कर सकते न आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं ध्यान देना आगे बढ़ो structure of micro spore for two marks कोई भी कुशन है का दो कुशन हो गया ज्यान देना साथ कुशन ही दूंगा सिर्फ चलो आंगे बढ़ते हैं आगे आजाओ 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 जाओ जो देखा डेवलप्मेंट of male gametophytes आप बोलो कि सब important बता रहे हो starting के दो पेज बहुत important होता है ठीक है यह डाइग्राम के साथ कर देना अगर समझाया तो बाकी कुछ नहीं यह तो मैंने बता दिया आपको बाकी कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं हां इसके उपर यह है क्या development of female gametophyte इसका कुश्च यही कुश्चन है एक्स यहीं है पूरा explanation देको डरने का नहीं यह जो मेगा इस पूरो genesis दिया है यह पूरा इसी चीज को फूरे फ्लो चार्ट को English में लखके इदर दिया यह पूरा English में लिखके दिया यहां पर रीड करो वही लिखा हुआ है यही यहीं वहांपे लिखके दिया यह पूरा paragraph जो ह भौ आटो गैमी हो फिर या-फिर अभी घ्लाओ हो एक टॉपिक आ सकता है उससे कोई नहीं जानता कौन सा आएगा मैं नहीं बता सकता मैं क्यों बोलू यह वाला एक नहीं मैं जानता ही नहीं हूं ठीक है तो ध्यान तो अच्छे जड़ा पहले बार कि जो हमारा पॉलिनेशन बाइविंडे नहीं एनिमोफिली तो यह हम लोग को आया था कैसे आता है डिस्क्राइब पॉलिनेशन बाइवाटर एंडेर अडप्टेशन तो यह पहले दो लाइन लिखने का फिर यह पूरा लिख के दिखाने का ऐसा आता एक्जाम में थोड़ा ध्यान देना अच्छे से ठीक है ऐसे कुश्चन आते हैं मत्त ठीक कोई ना तो कर लेना मतब कैसे कोश्चन आगा धिया तो है यार बैट का इदर दिया बैट का डाइग्राम नहीं दिया तो जैसे कि क्या बोलेगा बैट में यह बोलेगा इतना और यह एड़ाप्टेशन तो तीन पॉइंट हिए जहां फिर तुमको दो मांक्स मिलेंग करना कुछ मातलम नहीं है करना रहेगा तो डाइको गैमी यह सब छोटे-छोटे कुश्चन है दो-दो माक्स वाले पॉलन पिस्टिल इंट्रेक्शन फॉर्ट्री माक्स पक्का आ सकता है बट मेरे को नहीं आया था हम सब को हमारे टीचर ने बोला था पढ़ लो बट हम लो गया तो मत करना छोड़ देना क्योंकि इतने बड़े को टाइम वेस्ट करने से अच्छा छोटे कोशन कर लोगे तो मत करना लास्ट में चलते हैं चीड डेवलपमेंट सीड एंड फूट डवलपमेंट यह इंपोर्टन है फोर माक्स या फाइव माक्स के लिए आता है ठीक है तो जो बताया हो नहीं करने का मत करते हूं मत करना तो कि अ एपो मिक्सिस और हाँ एक चीज़ और मैंने नहीं बताई डबल फर्टिलाजिशन का सिग्निफिकेंस सिग्निफिकेंस ऑफ डबल फर्टिलाजिशन वह छोड़ के मत जाना तो सिग्निफिकेंस ऑफ डबल फर्टिलाजिशन और सीड और फ्रूट फॉर्मेशन को भी सिग्निफिकेंस चार पॉइंट तो सिग्निफिकेंस जरूर करके जाना ठीक है पॉली इंब्रायोनी यह हमेशा टीचर के फेवरेट कोश्चन होते हैं तीन मार्क्स के लिए आते हैं तो पॉली इंब्रायोनी या फिर पार्थिनो कार्पी तीन मार्क्स या दो मार्क्स आता है तो कोश्चन कौन-कौन से बने पहली बात पहला कोश्चन पहले डाइग्राम बेस्ट मैंने पहले ही बता दिया है कोश्चन कौन-कौन से बने ध्यान दो अच्छे से तो जो गैमेट्स हैं गैमेट्स फॉर्मेशन अब चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो मेल मतलब माइक्रो इस्पोर का फॉर्मेशन एक्जाम में पूछेगा या तो फिर मेगा इस्पोर का पूछेगा तुमारे एक्सरसाइज में मेगा इस्पोर का दिया है बट माइक्रो इस्पोर का नहीं दिया है बट कोई भी एक आ सकता है देखो एक्सराइज में जो दिया है वो नहीं दिया सब बता रहा हूं ध्यान देना फिर है दुसरा पॉलन पिस्टिल पॉलन पिस्टिल इन सब के स्ट्रक्चर की उपर भी कोशन आ सकता है मतब कि माइक्रो स्पोर का स्ट्रक्चर और मेगा स्पोर का स्ट्रक्चर वही चीज को लिखके दे रहा हूं पॉलन पिस्टिल इंट्रेक्शन आ सकता है मैं आपको एक बात दादू यह चीज ना यार 2013 के बाद से कभी दिखी नहीं कुशन पेपर में हमारे टाइम पे भी हमारे सरलोग बोलते यह आता है पॉलन पिस्टिल पर यह प्रिलियम में दिखा था लेक अब य Quickly इस के सिगनिविकेंश की सिगनिकेंश मत छोड़ना दूसरा है सीट ओर मेशन सीर में फूर्मइशन और उसके सिगनिफिकन स यह सबसे सिपरहन राओ फिर दूसरा है पॉली या तो फिर पारथिनो कार्पी पार्थिनो कार्पी और य। ये कर ले रहा कर लिना और any question फ्राःचन पॉलिनेशन आपको पता है ना कितना बड़ा है यार आसान है बहुत बड़ा है इसे कि पॉलिनेशन बाई वाट और पॉलिनेशन बाई विंड पॉलिनेशन बाई बाई बर्ड है ना पॉलिनेशन बाई कोई भी आ सकता है वो एनिफिंग वह ऐसा दिया हुआ पॉलिनेशन तो आप कर लेना, तो इतने question है, इन में से आपको 3 question exam में दिखेगा, बाकि आप जानो, इन में से 3 question दिखेगा, पहले ही बोल दियाओ, अब एक काम करो, तेस्ट करने के लिए, ध्यान दो, आप ये करो, कि ये जो question है, इनको check करो, अपने Prillium के paper के साथ, क्या ये इन में से ए करो आप्के प्रिलयं में इन सारे tenantom में लिखे दिया क्या इन्मेंसे अपकी प्रिलयं में कुस्ष्चन है पक्का कbone रहेका प्रिलयक के पेपर में प्रिलय्आ के पेपर में भीéeक lagi होंगे कि यह कॉलेज का प्रिलयॆ साम में इन में से कुश्ण दिखेगा तुम सोचो ना यार कुशाब तिन तीन छे साथ कुश्ण कर लेते हो और उन हमें से तीन को व्य weekel एगा कितनी अच्छी बात कि ना चालीस कोश्ण क्षण बैंक में दिया है उतना सारा कर भी पाओ कि कि आ Państwo हो भी नहीं पाएगा आपसे कभी ठीक है ध्यान देना अच्छे से चलो आंगे बढ़ते हैं और एक दो जो मेरे फेट छूट गया रहेगा तो वह तुम खुद से भी कर लेना क्या मैं ही सब जो मैं बता दूंगा वही करोगे इंसान भगवान थोड़ी होता है चलो आगे निकलते हैं जितना बता दिया हूं कर लेना यह भी यह करना रहेगा तो कर लेना क्या पता यह पूरा इफा कॉपी पेस्ट कर दिया बोलेगा यह फिल इंदा ब्लैंक भर दो पांच माक्सियली तो कर सकता है बांकी तो आप रिपरिक्षण उनलोवरेंड हाइर इनिम्ल चलो यहां देखो अच्छे से है चलो यहां देखो सरीफेड़क्शन इन लोवर अधिड हायë इनिमल। इसके बारे चलो है अब यहां जान दो तो जोचीज रिडूस हैं उस पर हम फोकस नहीं करते प्रूम जो रिडूस नही है यह क्या यह क्या है Buddha चल यहां नहीं तो सबसे पहले हैं फोकस करें इस और लेट बोलऔर एएक इस थीक्ट यह बना क्याना अब ड़ाइग्राम बनाने में टेंशन नहीं है बाबू डाइग्राम हाड नहीं है बाबू उसकी लेबलिंग हाड है लेबलिंग इतनी खतरना के यह क्या है वैस डिफरेंस वैस इफरेंशिया रीटे टेस्टिस ट्यूनिका वैजिनाली स्ट्यूनिका अधरम बदरम सोहा ठीक है तो भाई अब कुछ नहीं कर सकते लैटरल इस्ट्रक्चर परफेक्टली तो एलेस ऑफ दी टेस्टिस बड़ाई खतरनाक है बहुत ही खतरनाक है तो ध्यान रखो अच्छे से इस चीज़ का ठीक है चलो अब आंगे निकलते हैं आपने सिखाया है धनाश्री के रही है हाँ मैंने सिखाया बट ठीक है ना आर कर लो अब डाइग्राम तो हाड डाइग्राम हाड नहीं है टीयस ऑफ टेस्टिस ट्रांसेक्शनल कट तो इसको ध्यान देना जर अच्छे से ट्रांसेक्शनल स्ट्रक्चर और कट तो यह आ अगर।vous एक आता है अगर टीयस अपना किह आना पता चला टीयस में यह बना क्या जीरो मांक्स मिलेगा। इतनी महनत और कुछी नहीं मिलता तो लस और टियस टेस्टिस के ही दोनों डाइग्राम है बट यह एलस टियस अब कुछ बच्चे लोग को जिसको दिमाग देने का सुचे का भाई दो तरीके का टेस्टिस होता है क्या तो एक बहुत महान आदमी सुचे का भाई होते तो दो है तो एक आइफा सिधा ऐसा कट कर दिया थिसलिए अइफा दिखता है तो यह कटने का लग तरीका है वाई बस चलो डिक है नोट्स वगरा मैंने टेलिग्राम में दे दिए तो वह डाइग्राम आएगगे एकजाम में कर लेना एक फीमियल के डाइग्राम है कहां चली यह इसकी बात ने कर र आता है लेकिन एक्जाम के टाइम पर हम डर जाती है क्योंकि हाड चैप्टर ना थोड़ा सा महनत करोगे ना तो जिस चीज में मजा आता है उसमें अगर थोड़ी सी महनत add कर दी जाती है hard work then हम उसको overcome कर लेती है थोड़ी सी मेहनत करना पस इसको overcome कर लोगे तुम लोग ठीक है इतना ध्यान लग को अच्छे से तो यह diagram for three marks is most important one ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं बाकी तो कुछ नहीं सवाई से है हाँ graphian follicle for two marks यह diagram बहुत important इनमें से कोई भी diagram आ सकता है मैं खुद नहीं जानता कौन सा आएगा तो graphian follicle याद रखना बाकी एक immature follicle वो भी आएगा बाकी तो कुछ नहीं है यह memory आ रहेगा तो बना देना वैसे मुझे ने लगता कि आएगा बट मैं नहीं जानता ठीक है देख लो मैं तो कभी इसको आया नहीं है वैसे देख लो बाकी तो नहीं बता रहा हूं मैं ठीक है menstrual cycle इस सब इस पर्टिवलर डाइग्राम बेस्ट कुछन नहीं है हाँ यह देखो इस अभी दो कुछन बताऊंगा यह फॉर थ्री मांक्स यह है spermatogenesis का question this question is from spermatogenesis याद रखना इसक कि दर गया है structure of sperm देख लो for two marks और यह उगोनिया देखो इस पर्मेटो जिनेसिस वेन आई वोजिन ट्वैल्टी स्टेंडर्ड तब आया था और उसके जस्ट नेक्स्ट ये दोज़र अट्रा की पेपर में उगोनिया का डाइग्राम आया था यह पूरा बनाना पड़ता ए एक फॉर थ्री मार्क्स के लिए आता है प्लीज इसकी लेबलिंग गलत मत करना जिसे कोरोना रेडियेटा यहां है तो यहीं पर बना के आना यह पुलार बोड़ी जर्मिनल वैसिकल यहीं बनाना विटलाइन मेंब्रेन यह है तो यहीं बना के आना यह रीक्वेस्ट है गल चलो बाकि कुछ नहीं है बोड़िमें यह सब आता नाने हैं वैसे बनानडीगा बना देना मेरा क्या है बड़ा आता नहीं है वैसे diagram की practice कर लो gastrula का आया तो ठीक भाई बट ठीक है अब पूछ लिया तो फिर कुछ नहीं कर सकते बट unfertilized egg आ सकता है ये इसका कुछ chance नहीं है ठीक है इस बत ग्हां देना अच्छे से हाँ अभी मैं सिर्फ diagram बता रहा हूँ बच्चा पाड़ी अभी मैं question नहीं बता रहा हूँ सिर्फ मैं अभी diagram बता रहा हूँ प्लीज ध्यान दो सिर्फ diagram बता रहा हूँ बार-बार सुनो ध्यान से ठीक है चलो diagram हो गया आप सारे इस chapter से सारे diagram हो गया वागे कुछ नहीं है प्लैसेंटा यार इसको कैसे भोल सकते हैं यह मेरे को भी आ चुका है तो फॉर थ्री माक्स प्लैसेंटा जहान रखना दो से तीन माक्स के लिए आता है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं अभी क्या भी कर लो फटा-फट बाकी कुछ नहीं तो बास इतने ही diagram चलो आजाओ पह हां अब देखो हां यार exercise के कुश्चन बता दूंगो तो इसी के सारी हो जाएंगे ना आजाओ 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 एक्सरसाइज के सारी important questions है एक्सरसाइज के ही कुश्चन तो 50 मार्क साब को प्लस दिलाएगा इसमें से यह है चलो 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 देखो यहां पर एक्सरसाइस के कुश्चन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन ये तो है सुनाता निल्वे तो मी रोज मिलाता है भगवान तो कहां है रहे हां देखो यहां पर कुश्चन नमर्ट टू इन वन सेंटेंस तो यह वन सेंटेंस वाले आपको सब याद करने हैं यह तो मतला वह एक मार्क से कुश्चन में भी इंपॉर्टन बताऊं गया फिल इन दे ब्लैंक तो कर रहे हैं वो तो कर नहीं है वो तो अब्जेक्टिव है ना हाँ शाट नौट एंसर चलो यहां ध्यान दो सबसे इंपोर्टन वन वन वट इस कॉलस्ट्रम पहला यह ध्यान दो राइट नोट ओन आई वी अफ इस पर ध्यान दो बडिंग इन हाइ अगे बढ़ते हैं कि कमेंट अने टू मैकेनिकल कोंट्रासेप्ट्ट्व मैथर्स यह हो गया बाकी हो गया और आएगा तो टूबेक्टोमी बाकी बात करो बस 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 चलो यह इतने कुशन इंपोर्टेंट है एक्सरसाइस से इतने पर नहीं करोगे तो क देखो सबसे पहले सबसे इंपोर्टेंट मैंसर्वाल साइकल सबसे पहला कोशन है चार मांक से लेके पांच मांक की बीच में कोशन आ सकता है यह इंपोर्टेंट एवर और यहीं चीज में आपको उदर भी बताने वाला था बढ़ ठीके उदर डाइग्राम नहीं आता इस इसका सिर्फ डाइगराम नहीं आता है इस की छ सविक फेजस पूरे मेंसरोब साइकल के चारों पूछता है इंपोर्टेंट इबट भ्रस उसके हार्मोन ल गया मतला आपको बार-बार बाधाना पढ़ गया की लग होर्मोन क्या कर रहा है एस्ट्रोजन होर्मोन क्या कर रहा है, progesterone hormone क्या कर रहा है, कौन से situation पे, कौन से phase पे क्या कर रहा है, सब बता नहीं. दुसरा, the most important is explain the histology of the structure of the testis. ये question 2017 की paper में आ चुका है. इसलिए मैं इसको बोड़ रहा हूँ कि कर लो. जरूरी नहीं कि उस बार आचो तो इस बार भी आए, बट कर लो, important है आचुका है. आंगे बढ़ते हैं, ये ब्लास्टिला उस बार नहीं आता. आंगे बढ़ते हैं, हाँ, ये वाले को करो. Describe the various methods of birth control to avoid pregnancy. ये कर ले ना, आते हैं ऐसे question. पार्चुरिशन का एक question नीचे इदर भी दिया रहेगा. हाँ, ये देखो. Question number to explain the steps of parturation. 4, 4 marks. ये सारे question 4 marks वाले हैं, ध्यान देना अच्छे से. और ये सारे question उधर के ही हैं, मतलब अगर आप सिर्फ exercise भी कर लोगे ना, पूरे के question यहां से attempt कर पाओगे. सारे exercise में question दिया हुआ है. ठीक है, इस बात को ध्यान देना अच्छे से. बर्थ control पे हमेशा objective के question पूछे जाते हैं, ये भी ध्यान देना. ठीक है, बाकी capacitation इतना नहीं. यहां ध्यान दो अभी. सबसे बड़े question पे थोड़ा ध्यान दे लो. describe female reproductive system in human. ऐसे यह बड़े-बड़े question ना, ऐसे कभी नहीं आते हैं. ऐसे यह कभी नहीं आते हैं. लेकिन अगर आना रहेगा. अब इस यह बड़ा question क्यों दिख रहा है? यह एफा दिख रहा है उसमें से सिर्फ टेस्टिस, वैस्ट डिफरेंस, एप्रिडाइमिस, वेमेनल वेसिकल, प्रोस्टेट, ग्लेंट और पैनिस. इनको ही सिर्फ समझाना है. तो ऐसा question तब आता है. इसी लिए यह important question है. female वाला भी, fertilization is important. यार पुरा अच्छे से. तो यह question आया है. यह कौन सा है? प्रोस्टेस भाइविच जाए कॉछा है? यह नहीं पूछा. यह नहीं पूछा है. बट यह तीनो question आ चुका है exam में. And most important question है. यह question मैं अगर book में से भी कराऊंगा और यही कराऊंगा मैं. तो ultimately 10 question होई जाएंगे. तो this is the most important question तीनो. तीनो में से पक्का एक तुमको दिखेगा. तुमारे प्रिलियम में भी दिखा रहा होगा. पक्का दिखेगा. देखो parturation की उपर, fertilization की उपर, और male female का structure और menstrual cycle. यह तो ही important topic है. देखो, menstrual cycle, male, female का structure, male का structure पुरा, female का structure पुरा, fertilization, फिर menstrual cycle, और उसके बाद parturation, मत्तब प्रेगनेंसी वाला part. तो इतने पांच यह तो पक्का आने वाले, इनमें के इनके अलाब़ा कोन आएगा? और छटवा, छटवा किसके उपर question आएगा? जो contraceptive measures है, to avoid the pregnancy. तो यह 6 तो बनेंगे, यहां से ही तो question बनेंगे. और कहां से बनेंगे question बताओ जरा तुम्ही? यह 6 टाइप है. फिर से सुन लो, male, female structure, fertilization, मत्तब जाइगाट का combination, then उसका menstrual cycle, और menstrual cycle important है, और उसके बाद parturation and to avoid the pregnancy, यानि वही parturation को avoid करना? यह 6 question तो बनने ही है, अब extra question कैसे बनते हैं, कि spermatogenesis, वो नहीं कहाई से spermatogenesis, फिर oogenesis, यह 2 question हो गई, sperm का formation और ovum का formation, यह हो गया, फिर हो गया, इतना ही, तो यह आ सकता है, और diagram बता दिया है, तो total 7-8 question बनते हैं, इन में से कोई आएगा exam में, तो easy है chapter, chapter easy है, बट थोड़े बड़े-बड़े answer है, बाकी कुछ नहीं, तो यह करके जाना पड़ेगा तुमको, मैं इसमें कुछ help नहीं कर सकता, sorry, जितना बताया हो कर लेना, RCH program भी करना रहा कर लो, तो important है, आप क्या ही करो, inheritance and variation, inheritance and variation, चलो ध्यान दो अच्चे से, आमी डिरेक्शन मदे नहीं रे बाबा, आमी मजेता है, ओके अनुदा, थामबाय चान ना है, आता घबराय चान आ है, परिक्छेशी आत लड़ाई चाहे, आप ल्याला फक्त अभ्यास कराई चाहाए, ओके inheritance and variation, अब इसमें देखो, पहला ही topic है, chromosome and, chromosomes and mechanism of inheritance, इस topic से वैसे question तो नहीं बनते, इसमें से diagram भी यादा नहीं है, ये question पूछता है कभी कभी, reason for Mendel success, what is the reason behind the success of Mendel, तो ये question पूछता है, तो ध्यान देलो, बाकी में आपको चलो ले चलता हूँ, diagram की दुनिया में, sorry, diagram नहीं definition की दुनिया में, आ जाओ, तो बच्चा पाड़ी, page number 50 से start होता है, सुनो जान से अब, page number 50 से start होता है, definition का भवंडर, page number 50 से start होता है, definition का भवंडर, कोई भी definition आ सकती वहां से, और अगर आपने chapter के concept को समझा है, अगर आपने chapter के concept को समझा है, तो आपने बिना ये diagram के page number 50, sorry, definition के, page number 50 में जो definition दिया है, उन बिना definition के आपने कभी वह chapter समझ नहीं सकते हो पूरा, क्योंकि what is genotype, what is phenotype, what is character, what is trait, ये सब अगर आपको नहीं आता है, तो आप कैसे पूरा chapter समझे रहोगे, आप जूट बोल र ये dark flame gaming को है बाई, cancel board exam, तुमारे चाचा विधायक है क्या, चाचा तुमारे विधायक है क्या, यहाँ ज्यान दे रहे हो, cancel board exam, है हिम्मत तुमारे अंदर exam board cancel करवाने की, चलो अब यहाँ ध्यान दो, कुछ भी मतलब कुछ भी पढ़ाई लिकाई भी ध्यान दो, cancel करवाने एक चेकर ने पढ़ा है, ठीक है यहाँ देखो, तो genetic terminologies, करीबन 20 से 25 definition है, करीबन 20 से 25 definition है यहाँ पर, ध्यान दो अच्छे से, 20 से 25, character, trait, factor, gene, allyls, allylomorph, dominant, monohybrid, pure line, heterogyakas, ऐसे 20-25 definition है, सारी definition आपको क definition ही तो आएगा यहाँ से, F1 generation, punnett square क्या होता है, homologous chromosome क्या होता है, back cross क्या होता है, test cross क्या होता है, phenotypic ratio, genotypic ratio, monohybrid cross, यह important नहीं, these are the definition, definition important कौन जानता है, कौन आएगा, तो definition आपो करनी पढ़ेगी, जानते हो ना आप लोग, इड़ा है, hybrid cross क्या होता है, these are the definitions, explanation भी है, तो ध्यान देना चाहिए, चलो, अब law की बात करती है, तो mandate law, अब वो definition भाई नहीं जानता है, definition आपको पूरा करना है, जो हो सकता है, कर लो, नहीं होता है, छोड़ देना, क्या कर सकती है, चलो, अब आंके बढ़ते हैं, चलो, law of dominance की बात करती है, law of dominance, पहला ये law है, जो हम लोग को paper में आये था, तो यह दो ही तीन law है, सिर्फ तीन law है, तीन में से एक आता है, या तो law of dominance और उसका statement, law of dominance या फिर उसका statement, law of dominance या फिर उसका statement, दुसरा है law of segregation या ही कहीं होगा, या तो law of dominance आएगा, या तो law of segregation आएगा एक आएगा कोई हैं, 100% एक आएगा और या तो law of independent assortment, कितने लगों के prillium के paper में ये 3 में से एक law आया था, जलती बताओ law of dominance law of segment segregation, law of independent assortment किसी ना किसी के prillium में ये question पक्का मिलेगा, ठीक है ध्यान देना अच्छे से, देखो सभी नहीं आएगा योगिता इस chapter की definition 20-25 definition है, अब आप बताओ मैं 25 definition में से कौन सी important बताओ आपको ये बात पता भी है कि definition कौन सी आएगी कोई नहीं जानता है अब MCQ कौन सा आएगा वो मैं जानता हूँ मैं paper बनाया हूँ क्या या one sentence कौन सा आएगा वो मैं जानता हूँ क्या सिर्फ बड़े questions जिनमें से आपको डर लगता है वो question में से ही सिर्फ उतना पढ़ लोगे जो बताओंगा उते नहीं आएगे एक experience कहता है ऐसा ठीक है इस बात को ध्यान देना अच्छे से चलो तो एक पक्का आएगा law of dominance या फिर law of segregation या फिर law of independent assortment से एक कोई question पक्का आएगा ध्यान देना मैंने पहले law of inheritance है law of dominance पहला तीसरा है law of independent assortment और एक है law of segregation इन तीने में से कोई एक पक्का एक्जाम में आता है मैं बार बार चिला कि हम नहीं बोलूँगा टिक करना रहेगा कर लो चलो वांके निकलते हैं हाँ difference between दूसरा question सुन लो पहला question from the Mendels law of inheritance हाँ तीन law में से कोई एक law आता है ठीक है तो पहले definitions थी दूसरा Mendels law of inheritance जिसमें तीन law है उन्हें से कोई एक आएगा और तीसरा है differentiation between test cross and back cross तो difference between back cross and test cross द्यान रखना हाँ चलो आँगे बढ़ते हैं अब बाकी कुछ नहीं बाकी यह सब करना रहे कर लो बरना छोड़ दो हाँ यहाँ देखो भी अच्छे से दो तरीके के interaction होते हैं एक है intragenic एक है intergenic attraction interaction यह दोनों भी दो माक्स के लिए आ जाएगा यह भी धान देना और एक question है यहाँ पर co-dominance के उपर co-dominance के उपर यह कर लेना ठीक है या तो co-dominance और यहाँ पर एक और रहेगा incomplete dominance तो या तो incomplete dominance या तो co-dominance के उपर question आएगा ठीक है या तो incomplete बाकी तो खुदी छोड़ नहुंत करना ऐसे एक प्लिओ ट्रॉपी हम लोग को आया था फॉर्ट त्रिमर्स वह चोड़ो यह प्लियोट्रापी करने प्लियोट्रापी करो गाटे लिए of chromosomes हाँ यह chromosomes देखो यहाँ पर क्रोम मतलब कलार सुमा मतलब बॉड़ी तो chromosomes इसके उपर त्री माख सा कुश्चन आएगा बाकी छोड़ दिना सब क्या करें यह बाइलोजीन इसमें डाइग्राम बहुत कम है प्लियर प्लॉडी समझा देना प्लॉडी यह पुरा प्लॉडी दो टाइप की होती है यू प्लॉडी एने प्लॉडी ऐसे समझा देना पूरा समझा ना रहेगा बाकी तुम्हारे हाथ में बाकी sex chromosomes and all यह chromosomes का structure ठीक है फिर तो ठीक है और लास्ट मिना वह link is और वह बर्ड्स लोग का कैसा मतलब बड्स लोग कैसे इस से मिटर चलते exercise में क्योंकि फिर ऐसे सब इंपोर्टेंट हो जाएगा सब नहीं बताना न मेरे को अभी तक सिफ आठ कोशन बताया है आज बाई exercise और जो जो बताया देखो वो अच्छे इस बाई बाई तो मेल का सेक्स डिडिर्मिनेशन या हनी बी का इनको ध्यान रखना अच्छे से ठीक है चलो आज आए अच्छे साइज में मेरी शॉर्ट वाले तो वन मार्क्स के हैं तुमको खोश से करने को यहां भी डोई यो मैंने बोला ना यह देखो जो statement है देखो statement test cross is back cross but back cross is not test cross यह सम्झाओ one marks के लिए यह सबको आता है यह continue question है आज तीन साल से लगतार आ रहा है ठीक है फिर define the following terms अब यह definition है अब यह समझाओ कौन सा important है तो फिर जानने दो अब definition नहीं आए कि तुमको देखो वाट इस एलोजोम यह भी तो definition है वाट इस crossing over यह भी तो definition है सब definition होते ही 25 definition है टुटल इस chapter में 25 definition मैं कुछ नहीं कर सकता 25 definition है टुटल 25 definition है करते हैं टुटल इस होलांडरी ट्रेट्स एक्सिलिंग जीन्स सब वेरी शॉट के अंदर रही है एक मार्क्स के कुशन करके जाना चोड़के नहीं जाने का एक मार्क्स वाले कुशन है अब यहां पर आजाओ इंपोर्टेंट वाले में देखो बोला था ना वर्ट राइट डाउन प्लियो ट्रॉपी तो प्लियो ट्रॉपी तीन मार्क्स के लिए आता है दूसरी चीज़ मैंने तुमको बोला था ना कि कौन से वह सेवन ट्रेट हैं जिसके वज़ए से मेंडल लें स्टड़ी की और उनको सक्सेस मिली सिलेक्ट हुए सारे के सारे सिस्टम्स वो दो यहां लिगा है वाइदी लॉप सेग्रिगेशन सेग्रिगेशन की उपर कोशन आ गया बोला था ना तीन लॉप में से कुश्चन आएगा इधर भी दिया हुआ ना वही ठीक है और क्या रीजन है मेंडल के स आएक्सर साइस में दे के रखा है अब की ठीक है यह लिंकेश लिंकश करना कर लो दो बाकिशन थो यह करके जाना ठीक है एक्स्प्लें डी क्रोमो जूमल थिए उफिए इंहिरुडेटेंस है इमपॉर्टेंट है यह यह करके जाना यहीं तो चैप्टर है पूरा मेंन बाक इस्ट्रक्चर अफ क्रोमोजोम ठीक है ध्यान देना एक्सरसाइस का कुश्चन इंपोटेंट कर लेना भाई ठीक है समझा अच्छे से चलो आगे बढ़ते हैं भाई मैं बार बार बोल चुका हूं टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस क्यों पर कुश्चन हमेशा आता है मतलब उ डिस्क्राइब दी डिफ्रेंट टाइपस ओफ क्रोमोजोम तो एक कुश्चन क्रोमोजोम की उपर ये बनेगा और एक कुश्चन टाइपस ओफ क्रोमोजोम की उपर बनेगा तो दोनों को ध्यान देना अच्छे से बाकी तो सब ऐसे ही है बाकी मत करो चलेगा नुम्मर फाइब में से सिर्फ दुसरा कुश्चन और डिफाइन टेस्ट क्रॉस एंड एक्स्प्लेनेट से सिग्निफिकेंस थर्ड कुश्चन तो दुसरा तिसरा और छटवा आठवा शिक्स्थ और एड़ यह कर लेना बास इतने करने ठीक है तो बास हो गया चैप्टर इत अच्छे टेंथ में उनको कल टेंथ वालों को जल्दी स्टार्ट कर रहा हूं ओके गाईस सारी चीजे में बता दी है जितना बताएं उतना करके जाना है हाँ परफेक्ट्ली योगीता गदम बहुत बढ़िया फिनोटाइपिक जिनोटाइपिक रेश्यों डेफिनेशन में बताया हुआ है वो तो पूछते हैं यह बताने के लिए तो गाईस अब सुनो ध्यान से जितने कोश्चन दिया हूं वो बड़े कोश्चन का आपको आइडिया मिल गया होगा जो अबजेक्टिव है जैसे MCQ वन सेंटेंस फिल इन द ब्लैंक टू फॉल्स तो आता नहीं है तो वन सेंटेंस MCQs फिल इन द ब्लैंक यह जो है न यह कोश्चन बैंक से करना वेरी शॉट एंसर MCQ वन सेंटेंस कोश्चन बैंक से ही करना और कहीं से मत करना कोश्चन बैंक is most important for that बड़े कोश्चन बता दिया exercise में से कर लो और एक काम करो अपने प्रिलियम में मैच कर ल अच्छे से उसके अलबाव और कौश्चन पूछेंगे यह ठीक है तो आराम से हिम्मत रखना जितने कोश्चन बोला है 5-6-7 कोश्चन बताया हूं साथ में से कम से कम एक चैप्टर में तीन कोश्चन तो पक्का आएंगे तो एटलिस 7 कोश्चन तो कर लो फ्रॉम पर्टि का भी कल मैं तीन चैप्टर और लूँगा ऐसा करके मैं जल्दी जल्दी आपको दो से तीन तारीक तक पूरा लास्ट मिनट रिवीजन बता दूँगा तो यह सशन जॉइन किया करो आपको फायदा होगा कौन सी चीचे पढ़नी है कौन सी नहीं पढ़नी है यह पता चलता है गईस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है जहां पर मैं पीडियाफ नोट सब कुछ देते रहता हूं वहां पर जाके जॉइन कर लो और आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ज झाल